पाकिस्तान टीम बाहर होने के बाद एक और मुसीबत में पूरी टीम को हो सकती है जेल। अब मैदान पर नहीं, जेल के सलाखों के पीछे होगी बाबर एंड कंपनी। पाकिस्तान में हंगामा। पाकिस्तानी खिलाड़ियों पर लगा फिक्सिंग का आरोप, पाकिस्तान पहुँचते हैं एयरपोर्ट से हो जाएँगे गिरफ़्तार। क्या आमिर को जाना होगा दूसरी बार जेल? देश का किंग बन गया विलन। cricket जगत में पहली बार किसी देश की टीम को worldcup में हारने के बाद सीधे होगी जेल। पाकिस्तान में यह सब होना कोई मुश्किल काम नहीं, यहाँ प्रधानमंत्री को भी हो जाती है फांसी। T20worldcup में पाकिस्तान बुरी तरीके से बाहर हो चुका है, जिसको लेकर पाकिस्तान cricket टीम पर तरह तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं। हाल ही में पाकिस्तान के पूर्व क्रिकेटर अहमद शहजाद ने बाबर आज़म को लेकर काफ़ी कुछ कह डाला, जिसमें शहजाद ने कहा था कि बाबर आज़म फर्जी किंग है, ना उनके बैट से रन आते हैं, ना वो टीम को जिता पाते हैं, तो किंग किस बात के हैं? ऐसा किंग हमें नहीं चाहिए, ऐसे किंग की देश को ज़रूरत नहीं है। किंग से हाथ जोड़कर निवेदन करते हैं कि आप कुर्सी छोड़ दें और दूसरों को मौका दें। यह सब उस वक्त हो रहा था जब पाकिस्तान की टीम USA और भारत से हार गई थी, लेकिन अब विवाद और भी ज़्यादा गहरा हो गया। USA और आयरलैंड का मैच बारिश की वजह से रद्द हो गया, जिसके बाद USA सुपर एट में क्वालिफाई कर गया और पाकिस्तान की टीम ग्रुप स्टेज से बाहर हो गई, जिसके बाद पाकिस्तान की जनता भड़क गई और टीम के प्रदर्शन को लेकर देश की जनता का गुस्सा फूट गया। ऐसे में गुजरांवाला के एक वकील ने पूरी पाकिस्तानी टीम पर देशद्रोह का मुकदमा दर्ज करवा दिया। इस वकील का कहना है कि पाकिस्तान cricket टीम ने देश के साथ धोखा किया है, 25 करोड़ जनता का दिल तोड़ा है। पाकिस्तान की टीम पैसों के लिए USA और भारत से मैच हार गई, ऐसे में पूरी टीम की जाँच होनी चाहिए। यानी कि वकील साहब का सीधा सीधा आरोप है कि पाकिस्तान cricket टीम ने फिक्सिंग की है। इस फिक्सिंग की अफवाह के बाद हड़कंप मच गया, क्योंकि फिक्सिंग और पाकिस्तान का नाता काफी पुराना है। कई सारे खिलाड़ी जेल जा चुके हैं, कई पर आजीवन प्रतिबंध लग चुका है। ऐसे में फिक्सिंग का आरोप लगने के बाद पूरे पाकिस्तान में हड़कंप मच गया, क्योंकि मौजूदा पाकिस्तान टीम में आमिर मौजूद हैं, जो पांच साल फिक्सिंग के बाद प्रतिबंध झेलकर टीम का वापस हिस्सा बने। ऐसे में एक फिक्सर खिलाड़ी की मौजूदगी में अगर टीम पर दोबारा से फिक्सिंग के आरोप लग जाए तो विवाद काफी गहरा जाता है। अब वकील साहब की बात पर क्या कोर्ट एक्शन लेगा, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। लेकिन पाकिस्तान की टीम की मौजूदा परफॉर्मेंस को देखकर लगता है कि ये वो पाकिस्तान की टीम नहीं जो आज से पहले हुआ करती थी, क्योंकि पाकिस्तान ने अपना दोनों ही मैच लगभग जीत कर हारा है और इस हार के बाद तो सवाल उठने लाजमी है। अब देखना होगा कि अपना अगला मैच खेलने के बाद पाकिस्तानी टीम देश किस तरह लौटती है। क्या खिलाड़ी कुछ दिन विदेश में ही रहेंगे और अलग अलग ग्रुप में देश आएँगे, या सारी टीम एक साथ ही पाकिस्तान लौटेगी? वैसे पाकिस्तान की टीम के प्रदर्शन के बाद ये तो साफ हो गया कि सारे खिलाड़ी एक साथ देश में आने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहे होंगे और किसी तरीके से छुप छुप कर वो अपने वतन की वापसी करेंगे। अब सवाल ये उठता है कि क्या पाकिस्तान की आवाम का गुस्सा जायज है? क्या उन्हें अपने खिलाड़ियों के खिलाफ इतना उग्र होना चाहिए या उन्हें धैर्य से काम लेना चाहिए?